जैहिंद सातियों नमस्कार, सभी अभ्यृत्यों को मेरा नमस्कार मैं हूँ प्राध्यपक सांतिलाल विश्णोई और आप देख रहें SLB ने हिंदी ट्रिकी यूट्यूब चैनल सातियों इससे पहले हम हिंदी व्याकन से समंदित 8 अभ्यास पत्तर पढ़ चुके हैं आज हम पढ़ेंगे अभ्यास पत्तर 9 और इसमें हम बात करेंगे वर्ण विचार में अलप्राण, महाप्राण, घोस और अगोस के बारे में तो सातियों वीडियों पूरा देखिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए आज का पहला प्रश्ण है, सभी स्वर होते हैं सभी स्वर क्या होते हैं, अलप्राण होते हैं, महाप्राण होते हैं, घोस होते हैं या ए और से दोन होते हैं तो साथियों इस प्रश्ण का उतर है द यनि अलप्राण भी होते हैं और गोस भी होते हैं प्रश्ण नमबर दो सभी वर्गों का तीसरा चोथा और पांच वावर्ण यर लव और है क्या होते हैं तीसरा चोथा पांच वावर्ण और यरलवह क्या होते हैं तो इस प्रश्ण का उतर है कि ये गोस होते हैं प्रश्ण नमर तीन सभी वर्गों के पहले और दूसरे वर्ण तता स, स और स क्या होते हैं यानि वो अलप्राण होते हैं माप्राण होते हैं गोस होते हैं या अगोस होते हैं तो पहला दूसरा और सह सह ये होते हैं आगोस प्रस्ट नमर चार सभी वर्गों का सभी वर्गों का पहला तीसरा पांचवा वर्ण ये रलव और सभी स्वर प्राय होते हैं तो ये क्या होते हैं गोस होते हैं या आगोस होते हैं महाप्राण होते हैं या अलप्राण होते हैं तो पहला तीसरा पांचवा ये रेलव और स्वर ये अलप्राण होते हैं सात्यू प्रस्ट नमबर पांच सभी वर्गों की दूसरा और चोथा वर्ण और स स स और है प्राई ये क्या होते हैं तो सातियों इस प्रश्ण का उतर यदि हमने पहले वाले प्रश्ण में उतर देखा है तो ठीक इसका विप्रित है वहाँ पे अलप्राण था तो यहाँ इस प्रश्ण का सही उतर होगा महाप्राण 2-4 और 6-6 हो रहा है निम लिखित में से अनुनासिक धवनी कौन सी है जिसका उचारण वो नाक से होता है तो जैसे आंग है और आ है ओप्सन नमबर जो ए है वो बिल्कुल सही है क्योंकि इनके उचारण में हमें नाक का सयोग लेना पड़ता है तो यह अनुनासिक धवनिया है तो इसके बाद सात प्रश नमबर सात आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार है निम लिखित में से कौन से वरण महाप्राण की सरेणी में आते हैं तो हम पहले पढ़ चुके हैं कि दूसरा और चोथा जो वरण होते हैं परतियक वरण का दूसरा और चोथा वो महाप्राण होते हैं तो खै और घै भी पर वरणों को कितने भागों में बांटा गया है स्वर्तंत्रियों की इस्तती और कमपन के आदार पर तो सातियों यहां पर स्वर्तंत्रियों की इस्तती और कमपन के आदार पर दो भागों में बांटा गया है जिसमें एक होता है घोस और दूसरा होता है अगोस गोस और एगोस दो बागों में प्रस्ट नमबर नो आपकी स्क्रीन पर निमले कितमे से कौन सा विकल्प आसंगत है तो का और सेरे से से बना है सही है ते और रह से त्रे बना है सही है जै और यह से यह बना है सही है गै और यह से यह है यह बिल्कुल गलत है यह ऐसे तो यहाँ पर असुद है गय सात्यों प्रस्ट नमबर 10 और अन्तिम स्वास वायू के आदार पर वरणों को कितने बागों में बांटा गया है यानि प्रेतन के आदार पर स्वास वायू के आदार पर तो सात्यों यहाँ पर भी सही उतर होगा तो सातियों कैसा लगा वीडियो कमेंट जरूर करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे किसी और ज्यान वर्दक जानकरी के साथ तक तक जैहिंद